अजमेर के केकड़ी में मौजूद चिकित्सा मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा क्या कुछ कह रहे हैं, उन्हें सुनते हैं।
अब नियमित रूप से मैं चाहे पंद्रह दिन में एक बार ज़रूर एक एक रविवार के दिन इसी प्रकार के प्रोग्राम दोनों ब्लॉक्स में रखूँगा, ताकि आम आदमी की कनेक्टिविटी भी बराबर रहे। वैसे कम से कम सौ डेढ़ सौ आदमी रोज़ केकड़ी विधानसभा क्षेत्र के मेरे जयपुर भी आ जाते हैं, लेकिन क्षेत्र के अंदर भी कई लोग ऐसे होते हैं जो नहीं आ पाते हैं, तो उन लोगों से भी मेल मिलाप हो जाता है और उनकी दुख तकलीफ हम आपस में शेयर कर लेते हैं।
अच्छा भाई साहब, एक सौ एंबुलेंस हड़ताल पर है, तो सरकार की तरफ से किस तरह जो है वार्ता का स्तर चल रहा है सर?
नहीं, किससे वार्ता करें? मेरी बात सुनिए आप, ये गलत है, ये हड़ताल टोटली गैरकानूनी है और मैंने साफ कह दिया विभाग को सख्ती से पेश आएंगे, क्योंकि वो हमारे कर्मचारी है ही नहीं। हमारे से ठेका हुआ जीवे की जीवी की कंपनी को गवर्नमेंट जब ठेका देती है वो किसको रखती है, कितनी तनख्वाह पे रखती है, ये हमारे हेडेक नहीं है, ये उस कंपनी का हेडेक है। तो ये कर्मचारी सरकार के कर्मचारी नहीं है, पहले तो मैं स्पष्ट कर दूं। हम उनको समझा रहे थे, अगर वो नहीं आते हैं दूसरी भर्ती हो जाएगी, कंपनी वाले दूसरी भर्ती करेंगे, उनकी जिम्मेदारी है। सर्विस प्रोवाइडर को सरकार पैसा देती है, संसाधन देती है, और जो कॉन्ट्रैक्ट होता है टेंडर का, शर्तें होती है, उन शर्तों के अनुरूप ये भर्ती का काम उनको करना पड़ता है। वो क्या तनख्वाह देते हैं क्या नहीं देते हैं ये सरकार नहीं तय करती है, वो ठेकेदार तय करता है। तो जब ठेकेदार के कर्मचारी हैं तो ठेकेदार से अपने इश्यूज सॉल्व करो, सरकार की भूमिका ही नहीं इसमें कोई। इसलिए अगर मान लो ये काम पे नहीं आएंगे, दूसरे लोगों की भर्ती करके जीवी के, हमने कह दिया तुम भी ब्लैक लिस्ट हो जाओगे, लोगों की सर्विसेज बंद नहीं होनी चाहिए। तो ये सर्विसेज अगर बाधित रही तो हम तो जीवी के कंपनी पे कार्रवाई करेंगे। कर्मचारी तो हमारे रोल लिस्ट पे है ही नहीं, वो हमारे कर्मचारी नहीं है, वो किसी कॉन्ट्रैक्टर के कर्मचारी हैं। वो
अच्छा सर, टोल नाके को लेकर बीजेपी ने आंदोलन की रणनीति बनाई है।
करना चाहिए उनका आंदोलन, उनको केंद्र सरकार के खिलाफ भी आंदोलन करना चाहिए, क्योंकि बड़ा ज़्यादा टोल तो भारत सरकार राष्ट्रीय राजमार्गों पे ले रही है। और पहले ये भी स्पष्ट करना चाहिए, क्योंकि आज समाचार पत्रों ने रघु अब क्या बोलेंगे, तो रघु बोल रहे हैं अब कि कि ये जो टोल इन्होंने ख़त्म किया, ये ख़त्म किया इन्होंने चुनाव से ठीक पहले दिसंबर में, और चुनाव जीतने के लिए खर्च ये ख़त्म किया इन्होंने। अब अगर ये सरकार में नहीं आए, मान लो अगर ये सरकार में आ जाते तो ये भी ये भी इसको जारी नहीं रख सकते थे इस छूट को। अब आप मेरा मेरा इनसे सवाल है भाई, हर चीज़ आर्थिक व्यवस्था से जुड़ी हुई है। ये जो बीओटी की पद्धति पे रोड बनते हैं, इनके तो इनके भी कॉन्ट्रैक्टर होते हैं, अब वो कॉन्ट्रैक्टर अपना पैसा इन टोल के जरिए वसूल करते हैं। तो सरकार अगर माफ़ करना चाहती थी, पूर्ववर्ती सरकार ने माफ़ किया था, तो पहला तो हमारा ये था कि भाई जब उनकी सरकार बनी थी चौदह में, सरकार के बनने के साथ ही अगर वो माफ़ करते तो तो हमको भी लगता कि नीयत उनकी लोगों को राहत देने की है। अब दिसंबर में चुनाव और दिसंबर में माफ़ कर रहे हो तो सब आदमी समझते हैं कि ये सरकार वोट लेने की खातिर ऐसा काम कर रही है। तब भी मैंने कहा था कि एक तरफ ले रहे हैं, एक तरफ बढ़ा रहे हैं, दोनों जगह सरकार इनकी थी उस वक्त। अगर ये नाटक कर रहे थे यहाँ पे इस टोल को माफ़ करने का, तो ये वहाँ क्यों बढ़ा रहे थे राष्ट्रीय राजमार्गों पे? तो हमारी तो मांग है प्रधानमंत्री जी से, और इनको भी सलाह ये देता हूँ, पच्चीस सीट जिताई है Rajasthan के लोगों ने और तीन सौ पार गए हैं बीजेपी वाले। राष्ट्रीय राजमार्गों का टोल खत्म करो और फिर हम भी अपनी अपनी सरकार पे दबाव बनाएंगे कि चाहे कोई परिस्थिति हो आपको भी करना पड़ेगा, लेकिन शुरुआत बीजेपी को करनी पड़ेगी।
ठीक है sir, thank you. Thank you sir.
तो केकड़ी अजमेर से आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे थे। एक्सक्लूसिव बातचीत डॉक्टर रघु शर्मा चिकित्सा मंत्री ने की, तमाम अहम सवालों के जवाब उन्होंने दिए। और जिस तरह से एम्बुलेंस कर्मी हड़ताल पर उनका कहना यही है कि वो सरकार के अंतर्गत आते ही नहीं है, इसलिए हम सख्त कार्रवाई करेंगे क्योंकि ठेके पे दिया गया है और काम प्रभावित हो रहा है, मरीज परेशान हो रहे हैं, एक्शन सरकार इस पर लेगी।